Hello and welcome my dear soul family. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपने परिवार के साथ सुरक्षित होंगे। आज की रीडिंग में हम देखेंगे कि इस वक्त आखिरकार आपके पर्सन के दिमाग में क्या चल रहा है। जानने की कोशिश करेंगे कि आप और वो आखिरकार एक दूसरे के बारे में क्या सोच रहे हो। चलिए शुरू करते हैं। इनकी हिडन इमोशंस देखने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार यहाँ पे क्या हो रहा है। पेज ऑफ कॉइन्स का card, page of coins, ace of coins, यहाँ पे हमारे पास है सेवन ऑफ कॉइन्स, बहुत कुछ कहने की कोशिश, ace of wands, the lovers की एनर्जी, the fool की एनर्जी यहाँ पे आ गई है, देखने की कोशिश करो। चलिए कुछ कार्ड्स और लेंगे यहाँ पे। सबसे पहले हम यहाँ पे डेक को रख देते हैं। बॉटम ऑफ the deck आ गया है यहाँ पे सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, जो कि हम यहाँ पे रख देते हैं या इधर रख लेते हैं, ठीक है, स्पेस नहीं है। पहली बात तो पेज ऑफ कॉइन्स सबसे ज़्यादा मुझे अर्थ साइन यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, न जाने क्यों बहुत डोमिनेंट दिखाई दे रही है यहाँ पे एनर्जी। और फिर यहाँ पे आ गया है सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी, एस ऑफ वॉन्ड्स की energy, fire sign, air sign, water sign, सभी साइन यहाँ पे आ गए हैं। The lovers की एनर्जी भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। सबसे पहले आप सभी को बधाई देना चाहूँगी। बधाई इसीलिए, हो सकता है आपके मन में इस पर्सन को लेके और इनकी लाइफ में अपनी अहमियत, अपनी वैल्यू को लेके बहुत सारे सवाल आते हो, बहुत कुछ सोचते हो कि ना जाने ये पर्सन मेरे बारे में क्या ही सोचते हैं, ना जाने ये मेरे बारे में क्या ख्यालात रखते हैं, क्योंकि आपको इस पर्सन के बारे में कोई हिंट नहीं है, तो आप भी सोचते होगे पता नहीं इनके मन में क्या चल रहा है, कुछ पता ही नहीं चलता है ना। बहुत ही अननोन एनर्जी है। आपके मन में एक प्रश्न चिन्ह हमेशा रहता है, क्वेश्चन मार्क, और इसीलिए आप हमेशा रीडिंग का वेट करते हो। कमेंट सेक्शन में लिखो ऑलवेज वेटिंग। एक तरीके से मेरे लिए भी ये मैसेज है कि आप मेरी रीडिंग का वेट करते हो कि नहीं, और दूसरे तरीके से आप अपने पर्सन के लिए लिख दो ऑलवेज वेटिंग, मुझे समझ आ जाएगा। जल्दी से लिख दीजिए ऑलवेज वेटिंग, मैं समझ जाऊंगी। अब अगर ध्यान से देखा जाए, यहाँ पे एनर्जीज बहुत कुछ कहने की कोशिश कर रही है। पहली चीज़ तो ये, आप एक ऐसे टाइप के इंसान हो कि जब भी आपकी लाइफ में कोई आया है, चाहे आपका रिलेशनशिप हो, चाहे आपकी फ्रेंडशिप हो, चाहे आपकी फैमिली हो, चाहे कोई भी हो, आपने हमेशा से बहुत ज़्यादा प्यार का रिश्ता बनाने की कोशिश की है। मैं देख रही हूँ आपकी ये एक हैबिट है कि आपको कोई कितना भी हर्ट कर दे, आप गुस्सा भी हो जाते हो, आप आखिरी फैसला भी ले लेते हो, फिर जब ज़रूरत की बात होती है, फिर कुछ टाइम के बाद आप कभी भी अपने आसपास वालों की केयर करना नहीं छोड़ते।
अगर आपके फ्रेंड्स सर्कल में बहुत सारे फ्रेंड्स हैं या अगर आपके फैमिली में भी बहुत सारे लोग हैं, तो भी आप एकमात्र ऐसे हो जो सबके बारे में केयर करते हो, चाहे कोई किसी भी फील्ड में हो, चाहे हेल्थ में हो, चाहे मनी में भी हो, चाहे किसी भी चीज़ को, आप एक बहुत एम्पैथिक पर्सन हो। मतलब किसी से भी रिलेटेड कोई बात होगी ना, आपको बहुत फील हो जाती है। इनफैक्ट आप बहुत ही इमोशनल भी बोलना चाहूँगी, आप इमोशंस को एज it is feel करते हो। ऐसा लगता है कि आपको बहुत ही दुख होता है, आपको बहुत दुख पहुँचता है जब किसी के साथ कुछ भी बुरा हो जाता है, ठीक है। एक चीज़ मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रही है, आपकी इस एनर्जी के बारे में हर कोई तो जानता है, लेकिन यहाँ पे कभी-कभी ये एनर्जी आपके ही खिलाफ खड़ी हो गई है। दिखाई दे रहा है आपको और मुझे भी दिखाई दे रहा है। आपके साथ ऐसा बहुत बार हुआ है कि जिनको आपने सबसे ज़्यादा प्यार देने की कोशिश की है या जिनको आपने सबसे ज़्यादा you know ये दिया है, अफेक्शन दिया है, और आपने उनको बहुत उनकी केयर की, एक प्रोटेक्टिव सिस्टर, मदर, ब्रदर या लवर की तरह रहे हो, उन लोगों ने आपको सबसे ज़्यादा हर्ट किया है, ना जाने क्यों, जाने अनजाने में। कैसे? आपकी बात ना मान के। आपको बहुत बुरा लगा है कि when you care for everyone और आपकी कोई बात ना माने या आपको एक विलन के रूप में देखे या आपको इग्नोर करे या उल्टा आपको ही ब्लेम करे। क्या मैं सही हूँ? क्या मैं सही कह रही हूँ? लिखिए कमेंट सेक्शन में वेरी ट्रू। कमेंट सेक्शन में लिखिए वेरी ट्रू या लिखो माय नेचर। सबके सभी लिखेंगे माय नेचर, मैं समझ जाऊंगी कि आपसे बिल्कुल रेजोनेट कर रहा है। अब यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, ये पर्सन आपकी इस आदत के बारे में बहुत अच्छी तरीके से वाकिफ़ है, बहुत अच्छी तरीके से वाकिफ़ है। और ये पर्सन अगर देखा जाए एक ऐसा पर्सन है जिनके बारे में तारीफ़ तो क्या करूँ, लेकिन तारीफ़ भी है, बुराइयाँ भी है, बहुत सारी चीज़ें मुझे दिखाई दे रही है। पहली बात तो ये दिखाई दे रहा है, ये पर्सन बहुत जल्द ही बाहरी चकाचौंध में आ जाता है। बहुत जल्द ही ये पर्सन किसी की भी ओर आकर्षित हो जाता है। ये इनकी सबसे बड़ी कमज़ोरी है, ठीक है। और इनको ऐसा लगता है कि जैसे बोलते नहीं है, हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती। इनको ऐसा लगता है कि जो कोई भी चीज़ चमक रही है, हो सकता है वो सोना हो, हो सकता है एक बार ट्राई करके देखते हैं। तो ये जो ट्राई वाली एनर्जी है ना, जो उत्सुकता है, इनको ऐसा लगता है कि ये आपको चीट नहीं कर रहे हैं। इनको ऐसा लगता है अरे ये तो नॉर्मल बात है, लेकिन आपको वो चीज़ बहुत हर्ट करती है, बहुत हर्ट करती है। हो सकता है आपने कभी अपने पर्सन को बताया भी हो कि इनका सोशल मीडिया पे ज़्यादा एक्टिव रहना, एक्टिव रहने से कुछ नहीं होता, लेकिन तरह तरह के लोगों से, स्पेशली अपोजिट जेंडर से, लड़कियों से या लड़कों से बहुत ज़्यादा चैटिंग करना, है ना, और आपने बहुत बार देखा होगा कि किसी की फ़ोटो पे कमेंट मार रहे हैं, किसी की फ़ोटो पे लाइक मार रहे हैं, तो आपको भी ऐसा लगता होगा क्या मैं काफ़ी नहीं हूँ? लगा है आपको कभी डाउट आया है? कमेंट सेक्शन में लिखो डाउट, जिन जिन के साथ रेजोनेट कर रही है डाउट। अब मैं देख रही हूँ ये पर्सन बहुत ज़्यादा गलत गलियों में भी गए हैं, गलत गलियों में गए हैं, पर किसी तरीके से आपको पता चला है या ये पर्सन बहुत छुपे रुस्तम भी है। जब तक पूरी तरीके से बात ज़बान तक ना आ जाए ना, जब तक पानी बिल्कुल सिर तक ना आ जाए, ये पर्सन आपसे तब तक बातें छुपाते रहते हैं। या तो आप खुद पता कर लो, वो एक अलग चीज़ है, ठीक है, या तो आप अपने तरीके से पता लगा लो, या आपको कोई वो चीज़ बता दे, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन ये पर्सन बहुत सारे you know अपने ऑप्शंस को खुला रखे हैं, ठीक है। अब इतनी ज़्यादा मिक्स एनर्जीज अगर आ रही है, अननोन एनर्जी अगर आपके पर्सन की तरफ से आ रही है, इन्होंने हमेशा से अपनी इस आदत को सुधारा नहीं है, ठीक है। लेकिन हुआ यह है कि जो लोग इनकी लाइफ से आए हैं, ठीक है, कहीं से भी आए हैं, वो लोग उतनी ही जल्दी इनकी लाइफ से गए हैं और इनसे कुछ ना कुछ इनका नुकसान करके गए हैं, इनसे कुछ ना कुछ इनका लेके गए हैं। और ये एकमात्र वजह है, ये पर्सन बार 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 ठोकर खा के आपके पास लौटता है। क्या मैं सही हूँ? प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखना जल्दी जल्दी। मिक्स एनर्जी, मैं समझ जाऊंगी कि जितना ज़्यादा मैंने अभी बोला है वो सारी चीज़ों से आप कनेक्ट कर पा रहे हो, रिलेट कर पा रहे हो। मिक्स एनर्जी लिखना। एस ऑफ कॉइन्स की एनर्जी मुझे ये बोलने की कोशिश कर रही है, ये पर्सन इस वक्त आपसे अलग हो सकता है। ये पर्सन तरह तरह के ऑप्शंस, ये पर्सन तरह तरह के लोगों के साथ रहकर उनके साथ टाइम स्पेंड कर चुका है अभी तक, लेकिन यकीन मानो, ठीक है, यकीन मानो ये पर्सन बिल्कुल भी इस बारे में श्योर नहीं है कि ये उनमें से किसी के भी साथ भी सेटल होना चाहता है कि नहीं। सेटल एनर्जी नहीं दिखाई दे रही है। हाँ, टाइम पास के लिए ये पर्सन हमेशा से अपने ऑप्शंस खुले रखना चाहते हैं, लेकिन अगर बात आ रही है आपकी तो द वन एंड ओनली ये आपको मान रहे हैं। मतलब सिर्फ एक इंसान की बात करें जिसको ये अपनी फैमिली में लेना चाहते हैं, अपनी फैमिली में मिलाना चाहते हैं, अपनी फैमिली के साथ सेटल करवाना चाहते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ आप हो। अगर ध्यान से देखा जाए तो यहाँ पे पता चल रही है बहुत सारी बातें, बहुत सारी चीज़ें। ऐसा लग रहा है एस ऑफ कॉइन्स की एनर्जी से हमें पता लग रहा है कि ना ये पर्सन आपकी ओर प्रपोजल लेके आना चाहते हैं, ये पर्सन ऑफर करना चाहते हैं अपना टोकन ऑफ लव, ये पर्सन आपको हमेशा के लिए चुनना चाहते हैं। अब सबसे बड़ी खुशखबरी यहाँ पे ये है कि अगर आप सोच रहे हो कि क्यों ये पर्सन आपके पास नहीं आते हैं, क्या कोई उनको कोई और मिल गया है? तो एस ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी में मैं आपको क्लियर करना चाहती हूँ, you are the one and only, ठीक है, you are the one and only जिससे ये पर्सन हमेशा के लिए बंधना चाहेंगे। जैसे कहते नहीं है इतनी आएंगी उतनी जाएंगी पर मेरी वाली तो, ऐसे कुछ बोलते हैं ना, है ना। तो ये कह रहे हैं मेरी वाली तो मैं ही लाऊंगा, ठीक है, या मेरे वाले तो मैं ही लेके आऊँगी जिसको मैंने चुन लिया है, जो मेरे लिए परफेक्ट है। ढूंढ लिया जग सारा, लेकिन मेरा अपना पार्टनर है मुझे सबसे प्यारा। इसीलिए इनकी एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है कि ये आपको बहुत ज़्यादा इस वक्त क्रेव कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा। और आपकी एनर्जीज़ को जब जब ये महसूस करते हैं तब तब इनको ऐसा लगता है कि इन्होंने कुछ खो दिया है, तब तब इनको ऐसा लगता है कि अब एक्शन लेने का सही टाइम है, तब तब इनको ऐसा लगता है कि सिर्फ आपका ही प्यार वो है जिसकी इनको क्रेविंग रहती है, क्योंकि जिससे भी मिलते हैं उसकी ओर खींचे चले आते हैं। लेकिन फिर कुछ टाइम बाद चीज़ें ठंडी पड़ जाती है, फिर कुछ टाइम बाद ऐसा लगता है कि नहीं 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 नहीं, ये वो रास्ता नहीं है मुझे जिस तरफ जाना है, मेरा रास्ता कहीं और है, मेरा पार्टनर कोई और है। जब जब ये किसी के साथ भी जाते हैं ना उनको ट्राई करने के लिए, यकीन मानना इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आपसे बेस्ट कोई ऑप्शन हो नहीं सकता। इस पर्सन को हमेशा लगता है कि आप जो हो इनके लिए बहुत सही हो, ठीक है, आप जो हो इनके लिए बेस्ट हो और आपसे अच्छा पार्टनर, आपसे अच्छा ऑप्शन शायद इनके लिए कोई नहीं हो सकता। तो ये मन में ये जो बात है इनके बहुत पहले से है, बहुत श्योरिटी से आ रही है। आपको ऐसा लग रहा होगा कि कॉन्टैक्ट you know के बाद, नो कॉन्टैक्ट के बाद बहुत गैप आ रहा है। इसका मतलब ये है कि कहीं ऐसा ना हो कि बस इनकी नज़र से आप हमेशा के लिए जा चुके हो, अब आप इनके ऑप्शंस में नहीं हो। ऑप्शंस में क्या आप इनकी प्रायोरिटी में हो। आप एक ऐसे इंसान हो जिसको इन्होंने चुन लिया, एक बार फिक्स कर लिया, आप हो तो आप ही हो। अब यहाँ पे द लवर्स की एनर्जी है, द फूल की एनर्जी है। ध्यान से देखोगे ना, इस पर्सन को अब ऐसा लगता है ना इन्होंने कुछ ज़्यादा ही ज़्यादती कर दिया आपके साथ। इनको ऐसा लगता है ना कि आपके साथ शायद इनको थोड़ा सा और ज़्यादा सॉफ्ट होके रहना चाहिए था। बहुत ज़्यादा कठोर हो गए, बहुत ज़्यादा इन्होंने आपको डांट दिया, गुस्सा कर लिया, या बहुत ज़्यादा आपके साथ ज़्यादती कर दी, है ना। अब समय आ गया है कि आपको थोड़ा प्यार देने का, जैसा आप चाहते थे वैसा आपको महसूस कराने का। चलते चलते पता नहीं चला, अंदाज़ा नहीं लगा। अब इस पर्सन को लगता है ना कि साथ तो छोड़ दिया, पर बार बार लौट के आने का मन करता है। साथ तो छोड़ दिया, पर ऐसा लगता है कि आपके बिना बहुत फीका फीका सा लग रहा है।
नेक्स्ट कुछ मंथ्स, यानी कि मुझे बार बार नंबर सिक्स दिखाई दे रहा है, नंबर सेवन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। हो सकता है आप यकीन ना करो, जून जुलाई तक हो सकता है कि ये दो मंथ्स मैं बता रही हूँ क्यों आपके लिए स्पेशल है, बताना ज़रूर, ठीक है। आपकी लव लाइफ में कुछ ट्विस्ट आएगा, ठीक है, और वो ट्विस्ट ऐसा होगा जो आप बिलीव करना छोड़ चुके हो ना, आपके विश्वास से परे होने वाला है। ये पर्सन आपको इतने बदले हुए दिखाई देंगे, जैसे कहते हैं perfect man of your dreams, जैसा कि आपने इनको सपने में देखा है, जैसा कि आपने हमेशा इनको दुआओं में मांगा है, उस तरीके का ट्रांसफॉर्मेशन है ना। ऐसा लगेगा कि हमेशा से जिसको आप ढूंढ रहे थे इस पर्सन में, जो जो चेंजेस उनको चाहते थे, वो चेंजेस ये सारे कुछ करके, ये चेंजेस वो अपने अंदर लेके, वो चेंजेस आपको बिल्कुल आपके लिए ये बने ऐसा लगेगा, ठीक है। और अब जो यहाँ पे एस ऑफ वॉन्ड्स वाली एनर्जी ये है कि एक इंसान को ये इस तरीके से चाहने लगे हैं कि आगे की ज़िंदगी ये खुद लिखना चाहते हैं, आगे की ज़िंदगी ये आपके साथ ऐसे बिताना चाहते हैं जैसे ये चाहते थे, जैसे इनके मन में था, जैसा कि आप बोलोगे। यहाँ पे सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी यानी कि सेलिब्रेशन, रिकग्निशन, पॉपुलैरिटी यहाँ पे दिखाई दे रही है। साफ पता चल रहा है आप एक ऐसे इंसान हो जो आपके साथ रहे हैं या जो भी आपके साथ you know रहते हैं आसपास वाले, उनको पता है कि आप कितने ज़्यादा अपनी जगह पे ऑनेस्ट हो, कितने ज़्यादा मेहनती हो, आपने कभी भी किसी का बुरा नहीं किया। लेकिन एक चीज़ और है, जितने भी लोग आपको चीट करके, जितने भी लोग आपको धोखा देके, जितने भी लोग आपसे पीट करके गए हैं, वो कहीं ना कहीं खुद ही लौटे हैं। क्या मैं सही हूँ? लिखो कम बैक, कम बैक लिखिए कि आपने कुछ नहीं किया, आपने कर्मा पे छोड़ दिया, ठीक है, और कर्मा ने इंसाफ किया और वो लोग फिर लौट के आए हैं आपके पास। ये पर्सन आपकी ओर लौटते हुए नज़र आ रहे हैं और ये ऐसे लौट रहे हैं जहाँ पे ये सब कुछ ट्राई कर चुके हैं, थके हारे से लौट रहे हैं इस उम्मीद में कि इनका पहला प्यार पूरा हो जाए। कमेंट सेक्शन में लिखिए कम बैक तो लिख ही दीजिए अगर आपसे रेजोनेट कर रही है। बस ये यही चाहते हैं कि इनका पहला प्यार किसी तरीके से पूरा हो जाए। कम बैक यानी कि एक्शन, एक्शन यानी कि रियूनियन। और जून जुलाई मुझे लगता है सिक्स सेवन मंथ्स बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। आ रहे हैं आपकी ओर और आपकी प्रोटेक्शन के लिए आ रहे हैं। एक तरीके से इसी टाइम पे इनको भेजा गया है। मुझे लगता है जब जब इनका नाम आपके साथ आता है, आप एक ऐसे इंसान हो कि लोग ऐसे इनको बोलते हैं आपके पर्सन को, यार तुम कितने लकी हो, तुम्हें ये मिले हैं। आपके बारे में बोल के, यार तुम कितने लकी हो। चाहे देखने में भी, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि आप इनसे ऊपर हो, कंपटीशन, इसमें कोई शर्म की बात नहीं है, नो कंपटीशन, मैं ये कहना चाह रही हूँ, कोई तुलना नहीं है, लेकिन आप हो इनसे आगे, चाहे वो पढ़ाई की फील्ड में हो, चाहे किसी भी चीज़ में हो, रूप, निखार, या मतलब देखते ही आप दोनों की जोड़ी देखते ही कोई बता देगा, ऐसे ही बोलेगा वाह वाह, मतलब क्या जोड़ी बनाई, क्या पार्टनर है तुम्हारा। तो इस पर्सन को बहुत ज़्यादा लकी महसूस होता है, बहुत प्राउड महसूस होता है। जब भी आपके साथ के निकलते हैं, कोई इनको देख लेता है तो इनकी बहुत तारीफ़ होती है, मतलब आपकी बहुत तारीफ़ होती है और इनसे हमेशा पूछा जाता है, हाँ भाई कैसे तुमने इनको अपना पार्टनर बना लिया, कैसे तुमने इनको you know तुम्हें कैसे मिल गए ये, ऐसा होता है क्या? कमेंट सेक्शन में लिखो पॉपुलैरिटी। तो ऐसा लग रहा है एक तरीके से सेलिब्रेशन हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन दोबारा से वो सारी चीज़ें महसूस करना चाहते हैं और इसलिए आपसे रिलेटेड कोई भी बात होती है तो बहुत जल्दी इस पर्सन को पता लग जाती है। तो इसीलिए ये पर्सन अब डिसाइड कर चुके हैं, बहुत जल्दी आपके पास आते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। देखिएगा, दिल थाम के बैठिएगा, आने वाले टाइम में इस पर्सन की तरफ से एक्शन का इंतज़ार कीजिएगा। मिलते हो नेक्स्ट रीडिंग में न्यू एनर्जीज़ के साथ। तब तक के लिए God bless you, love you all, take care and bye bye.